Hey guys, welcome back to my YouTube channel. I hope आप सभी ठीक होंगे। तो फिर गाइस आज हम देखने वाले हैं स्वच्छ जलीय झीलों एवं तालाबों में खाद्य श्रृंखला। ये जो है, ये जो टॉपिक है ये BSc third year zoology paper one का यूनिट सेकंड का टॉपिक है और इस यूनिट से रिलेटेड मैंने बहुत सारे क्वेश्चन जो है बता दिया है, बहुत सारे टॉपिक्स मैंने आप लोगों को बता दिया है। अगर नहीं देखे हैं तो फिर चैनल एक बार ज़रूर चेक कीजिएगा, प्लेलिस्ट वगैरह बन गया है आप लोगों की सुविधा के लिए, है ना। तो फिर क्या क्या पढ़ेंगे स्वच्छ जलीय झीलों एवं तालाबों में जो Food Chain है उसमें हम क्या क्या पढ़ेंगे। सबसे पहला देखेंगे इसका इंट्रोडक्शन, सेकंड देखेंगे उत्पादक, फिर देखेंगे उपभोक्ता, फिर देखेंगे अपघटक या मृतजीवी, है ना। हम यहाँ पे उत्पादक उपभोक्ता की बात क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हम जो है तालाब का खाद्य श्रृंखला देखने वाले हैं। कोई भी खाद्य श्रृंखला या कोई भी Food Chain या कोई भी फूड वेब है ना, खाद्य श्रृंखला खाद्य जाल, ये मैंने बता दिया है आप लोगों को और आप लोग पढ़ भी चुके होंगे, है ना। तो फिर खाद्य श्रृंखला या फिर कोई भी खाद्य जाल ले लो, वो कहाँ से स्टार्ट होता है, उत्पादक से स्टार्ट होता है, फिर उपभोक्ता, फिर अपघटक, है ना। ये अब अपघटक या मृत जीवी क्या करते हैं, जो मृत जीवों के जो शरीर होते हैं ना, उसको जो है डिकम्पोज करते हैं, सड़ाने गलाने का काम करते हैं, ठीक है। तो फिर ये सारा कुछ जो हम देखने वाले हैं। सबसे पहला जो है हम इसका इंट्रोडक्शन देख लेते हैं। इंट्रोडक्शन देखते हैं। तालाब एवं झील स्वच्छ जलीय आवास होते हैं, है ना। तालाब और झील हम सभी देखे हुए हैं। तो फिर इनका जो जल होता है वो स्वच्छ होता है ना। तो फिर ये जो है स्वच्छ जलीय आवास होते हैं। तालाब एवं तालाब एवं झील स्थिर जलीय आवास होते हैं। जो तालाब और जो झील का जो पानी है गाइस वो स्थिर रहता है, है ना। उसमें जो लहरी है वो धीमे गति से उठता है, है ना। ज़्यादा समुद्र की तरह जो है लहर उसमें नहीं उठता है ना। तो फिर ये जो है स्थिर जलीय आवास होते हैं। इनमें धीमी गति धीमी गति में धाराएँ संचरण करती है। ये देखिए धीमी गति में जो है इनमें धाराएँ संचरण करती है, है ना। तालाबों में प्रोफंडल जोन नहीं होता, परंतु झीलों में जो है पाया जाता है। प्रोफंडल जोन उसे कहते हैं गाइस, जैसे कि कोई तालाब ले लो, है ना। तालाब की वह गहराई जहाँ पर जो है सूर्य की प्रकाश नहीं जाती, उस स्तर को या उस जगह को जो है प्रोफंडल जोन कहते हैं, है ना। तो फिर तालाब का जो तह होता है, जो नीचे वाला जो सतह होता है, वहाँ तक तो सूर्य का प्रकाश जाता है, लेकिन जो झील होता है ना, उसका जो अंदर का जो गहराई है गई, सबसे नीचे वाला जो तह है, वहाँ तक जो है सूर्य का प्रकाश नहीं पहुँच पाता है ना। तो फिर उस उस सतह को या उस तह को जो है हम प्रोफंडल जोन कहते हैं, है ना। तो फिर तालाबों में जो है प्रोफंडल जोन नहीं पाया जाता है, लेकिन झीलों में पाया जाता है, है ना। इस प्रकार से हम प्रोफंडल जोन किसे कहते हैं वो उसको हम एक प्रकार से परिभाषित भी कर सकते हैं। झील का वह, किसी झील का वह गहराई जहाँ तक सूर्य का प्रकाश ना पड़े, उस तह को या उस जोन को जो है प्रोफंडल जोन जो है कहते हैं, ठीक है। आई होप इतना आप लोगों को समझ आया होगा। आगे देखते हैं, तालाब एवं झीलों के खाद्य श्रृंखला में निम्न उत्पादक एवं उपभोक्ता पाए जाते हैं। अब कौन-कौन से प्रोड्यूसर पाए जाते हैं, कौन-कौन से कंज्यूमर पाए जाते हैं, वो हम देख लेते हैं।
तो फिर प्रोड्यूसर देखते हैं गाइस, हमने सिनॉप्सिस में सेकंड प्रोड्यूसर रखा था, है ना, यानी कि उत्पादक। तो फिर तालाब में कौन कौन उत्पादक हैं वो हम देख लेते हैं। जल में रहने वाले जलीय प्लांट्स एवं एल्गी प्रोड्यूसर होते हैं। ये सूर्य की विकिरण ऊर्जा का यूज़ कर खाद्य ऊर्जा का निर्माण करते हैं, अतः ये उत्पादक हैं, है ना। तो फिर जो तालाब है गाइस उसमें जो है जलीय प्लांट्स होते हैं ना, मतलब जल में उगने वाले प्लांट्स होते हैं और कुछ कुछ एल्गीज होते हैं ना, वहाँ पे जो है शैवाल जो है ऑटोमेटिक पनप जाते हैं ना पानी में। आप ऐसे ही रखे रहो, पानी को कुछ दिन के लिए छोड़ दो, वहाँ पर जो है शैवाल उग जाएगा, है ना। तो फिर ये जो जलीय प्लांट्स होते हैं और जो एल्गीज होते हैं ये उत्पादक होते हैं प्लांट्स में, है ना। ये जो है सूर्य की विकिरण ऊर्जा का यूज़ करके जो है खाद्य ऊर्जा का निर्माण करते हैं, इसलिए जो है ये प्रोड्यूसर हैं, ठीक है। ये निम्नलिखित हो सकते हैं। अभी जो प्रोड्यूसर हैं गाइस वो निम्नलिखित हो सकते हैं, तो फिर कौन कौन से हैं देखते हैं। फर्स्ट है पादप प्लावक, है ना, जिसे फाइटोप्लैंक्टन कहते हैं। ये शैवाल आदि सूक्ष्म पौधे हैं जो तालाब की गहराई तक तैरते हुए मिलते हैं, है ना। ये जो पादप प्लावक है या जो फाइटोप्लैंक्टन है गाइस, ये शैवाल हैं, है ना, और कुछ सूक्ष्म प्लांट्स हैं जो तालाब की गहराई में कैसे करते हैं, तैरते रहते हैं, है ना। जहाँ तक सूर्य का लाइट जो है पहुँचता है, मतलब जहाँ तक सूर्य का प्रकाश जाएगा वहाँ तक जो है ये फाइटोप्लैंक्टन पाया जाएगा, ठीक है। जैसे वॉलवॉक्स, युगलिना और एनाबीना, है ना, ये जो है इसके एग्जाम्पल हैं फाइटोप्लैंक्टन के, ठीक है। अब चलिए बढ़ते हैं आगे। इधर देखिए गाइस तंतु शैवाल है ना, अब ये तंतु शैवाल भी प्रोड्यूसर है, फिलामेंटस एल्गी। अब इसे फिलामेंटस क्यों कहा जा रहा है, क्योंकि ये जो है धागे के समान होता है, है ना। तो फिर ये भी जो है तालाब में पाया जाता है, तालाब में मिलते हैं, जैसे स्पायरोगैरा, ओडोगोनियम आदि, है ना, ये इसके एग्जाम्पल हैं। याद रखना फिलामेंटस एल्गी का एग्जाम्पल क्या है, स्पायरोगैरा और ओडोगोनियम, है ना। फिर है थर्ड जल निगमन पौधे। अब ये जल सॉरी जल निमग्न पौधे, है ना। अब ये जल निमग्न पौधे क्या है देखते हैं। ये प्लांट ये प्लांट जो है जड़ सहित तालाब के तल पर रहते हैं, पूर्ण रूप से जल में डूबे होते हैं, है ना। मतलब ये जड़ कैसे होते हैं, सॉरी ये जो प्लांट्स होते हैं वो कैसे होते हैं, जड़ तो आ, मिट्टी में रह गई है ना, लेकिन उसका जो बॉडी पार्ट है वो भी जो है जल के अंदर ही रह गया, यानी कि पूर्ण तरीके से जो है ये जल के अंदर में जो है होता है। इस वजह से जो है इसे जल निमग्न पौधे जो है कहते हैं, ठीक है। जैसे वैलिसनेरिया, पोटो सॉरी पोटोमोजिटोन आदि जो है इसके एग्जाम्पल हैं। पोटोमोजिटोन प्रोनाउंस करने में थोड़ा सा गलत हो सकता है मेरे से, है ना, इसको बार बार आप पढ़ोगे तो फिर ये याद हो जाएगा, है ना। वैलिसनेरिया ये हम पहले से पढ़ते आ रहे हैं तो फिर ये बहुत ही सिंपल है, एक एग्जाम्पल लिखोगे तो भी चलेगा, एक एग्जाम्पल याद रख सकते हो, है ना। फिर है प्लवमान पौधे। प्लवमान से नाम से स्पष्ट है ये तैरता होगा, है ना, प्लवमान यानी कि तैरना।
तो फिर ये कैसे प्लांट है देखते हैं। इन प्लांट के जड़ जो है तालाब के कीचड़ में होते हैं तथा शेष भाग जो है पानी के बाहर होता है। जैसे कि कमल वगैरह देखे होंगे, है ना, उसका जो जड़ वाला जो पार्ट है वो जड़ में होता है जल के अंदर, लेकिन जो कमल है उसका जो फ्लावर है, उसके जो लीफ है, है ना, वो जो है तालाब सॉरी तालाब के बाहर बोल रहा था मैं, पानी के बाहर होता है ना। तो फिर उसे जो है प्लवमान पौधे कहते हैं, है ना। तो फिर इसकी एग्जाम्पल है कलम, जूस सॉरी कमल, जूसिया और निम्फिया। तो फिर ये इसकी एग्जाम्पल है प्लवमान पौधे के। तो, तो फिर ये सारे प्लांट्स हैं गाइस और कुछ एल्गीस हैं, है ना, जो कि सूर्य की विकिरण ऊर्जा का यूज़ करके अपना भोजन बनाते हैं। तो फिर इसे जो है हम प्रोड्यूसर कहते हैं तालाब वाले तालाब के खाद्य श्रृंखला में, है ना। आगे देखते हैं उपभोक्ता, कंज्यूमर। आगे देखते हैं गाइस कंज्यूमर, है ना। कंज्यूमर आप सभी को पता है कंज्यूमर किसे कहते हैं, जो अपना भोजन स्वयं नहीं बनाते हैं ना। तो फिर देखते हैं ये छोटे छोटे कोपीपोड्स, प्राणी प्लावक तथा अन्य छोटे छोटे जलीय कीट, शैवाल सॉरी कीट होते हैं, है ना, जो कि शैवाल आदि को जो है खाते हैं, अतः ये प्राइमरी कंज्यूमर कहलाते हैं। प्राइमरी कंज्यूमर क्या क्या है वो देख लीजिए। कोपीपोड्स, प्राणी प्लावक और अन्य छोटे छोटे जलीय कीट, है ना, जो कि शैवाल आदि को खाते हैं, अतः ये प्राइमरी कंज्यूमर कहलाते हैं, ठीक है। और इनको जो है पुनः निम्न भागों में बांटा गया है। ये निम्नलिखित टाइप्स के जो है हो सकते हैं। तो फिर प्राइमरी कंज्यूमर को पुनः बांटा गया है जूप्लैंक्टन्स में, नेक्टॉन्स में और बेंथोस में, ठीक है। जूप्लैंक्टन, नेक्टॉन्स और बेंथोस सरल है गाइस हिंदी नाम से, है ना। जैसे कि यहाँ पे प्राणी प्लावक, तरणक, नित नितल सॉरी नितल, ये जो है कठिन लग रहा है ना। तो फिर ये जूप्लैंक्टन, नेक्टॉन्स और बेंथोस जो है आप याद रखना, ये आसानी से जो है याद हो जाएगा, है ना। देखिए मैं ऐसा नहीं कह रहा कि आप लोग इंग्लिश में ही पढ़िए या हिंदी में ही पढ़िए, जो आपको सरल लगता है वो आप पढ़िए, है ना। जैसे कि यहाँ पे इंग्लिश नाम जो है सरल लग रहा है तो फिर आप जो है इसे याद कर सकते हैं, ठीक है। तो फिर फर्स्ट देख देख लेते हैं जूप्लैंक्टन्स। ये जल की सतह पर तैरते रहते हैं, जैसे डाइनोफ्लैजिलेटस, कोपीपोड्स आदि, है ना। अब ये डाइनोफ्लैजिलेटस कैसे दिखता है, कोपीपोड्स क्या है, इसके बारे में आप लोग जो है गूगल वगैरह में देखना है ना, ताकि जो है वो माइंड में एक बार बैठ जाए कैसे दिखता है। अगर आप लोग देखे होंगे तालाब वगैरह में तो, है ना। तो फिर इमेजिन करना और गूगल में सर्च मारना और इनको देखना कि ये कैसा दिखता है, इनका इमेजेस कैसा होता है, है ना, ताकि वो एक बार में ही माइंड में बैठ जाए, ठीक है। आगे देखते हैं नेक्टॉन्स। ये जल में तैरने वाले कीटों का जो है लार्वा होते हैं, है ना। फिर है बेंथोस, एनिलीड्स, कीट लार्वा, प्लेनेरिया, मछलियाँ आदि जो है इसके अंतर्गत आते हैं बेंथोस में, ठीक है। आगे देखते हैं, तो फिर ये हो गया कंज्यूमर हमारा। अब बढ़ते हैं आगे।
आगे देखिए गाइस, इन छोटे जीवों को जो है बड़ी मछलियाँ खाती है, जो कि अभी हमने प्राइमरी कंज्यूमर देखा है ना, जू प्लेक्टॉन्स, नेक्टॉन्स और जो बेंथोस है, ये जो छोटे छोटे जो जीव हैं, है ना, इनको कौन खाता है, बड़ी मछलियाँ खाती है। अतः ये सेकेंडरी कंज्यूमर यानी कि द्वितीयक उपभोक्ता होते हैं। इन मछलियों को अन्य मांसाहारी जीव खाते हैं, अतः ये टर्सरी कंज्यूमर कहलाते हैं। अब इन मछलियों को और कौन-कौन खा सकते हैं, जैसे कि बाज है और जो बगुला है वो खा सकता है, है ना। इसके अलावा अन्य मांसाहारी जीव भी जो है खाते हैं, तो फिर उन्हें जो है हम टर्सरी कंज्यूमर कहेंगे, ठीक है। आगे देखते हैं, यहाँ पे देखिए ये एक तालाब है इस प्रकार से, है ना। यहाँ पे ये, अ, ये जो है प्लवमान पौधे हैं, है ना, और ये जो है जल निमग्न पौधे हैं जो कि पूर्ण तरीके से जल के अंदर हैं। ये कुछ छोटी मछलियाँ हैं, कुछ बड़ी मछलियाँ हैं और ये कुछ मैंने एल्गी वगैरह बनाया है, इस प्रकार से बना देना है ना। यहाँ पे ये वाला जो डायग्राम है गाइस, इसको जो है आप लोग अच्छे से बनाना। यहाँ कुछ मैंने ऊपर कुछ नीचे बना दिया है, है ना। आप लोग जो इसे लाइन से बनाओगे तो जो है अच्छा दिखेगा, है ना। पहले जो है प्रोड्यूसर होता है, प्रोड्यूसर में आप यहाँ पे लिखना एल्गी या छोटे-छोटे ग्रीन प्लांट या जलीय पौधे, है ना। यहाँ पे ब्रैकेट डाल के लिखना अच्छे से, है ना, प्रोड्यूसर में। फिर प्राइमरी कंज्यूमर, प्राइमरी कंज्यूमर में कौन-कौन है हमने देखा था, जो प्लेक्टॉन्स देखा था, नेक्टॉन्स देखा था और बेंथोस देखा था, है ना। फिर इसके बाद आता है सेकेंडरी कंज्यूमर। सेकेंडरी कंज्यूमर में क्या आएगा, लार्ज फिश आएगा। फिर आएगा टर्सरी कंज्यूमर। टर्सरी कंज्यूमर में और कौन-कौन आ सकता है, और जो लार्ज फिश हैं वो आ सकते हैं, है ना। सॉरी, यहाँ पे जो है स्मॉल फिश करना है ना, यहाँ पे क्या करना है, स्मॉल फिश करना है, यहाँ पे लार्ज फिश कर देना, ठीक है। लार्ज फिश, अगर ये लार्ज फिश जब मर जाएंगे तब इसको कौन खाएगा, डीकम्पोजर जो है खाएगा, है ना। अब यहाँ पे मैं बाज की बात क्यों नहीं कर रहा, क्योंकि यहाँ पे जो है हम तालाब की बात कर रहे हैं ना, खाद्य श्रृंखला की बात कर रहे हैं। अगर हम खाद्य जाल की बात करते तो फिर वहाँ पे जो है अनेक सारी वैरायटीज़ आता, तब जो है हम इस यहाँ पे जो है बाज को ले सकते थे, है ना। लेकिन अभी जो है हम डीकम्पोजर्स को जो है यहाँ पे ले रहे हैं, ठीक है। थोड़ा सा समझने का प्रयास करेंगे। फोर्थ देखते हैं, अपघटक या मृतजीवी, डीकम्पोजर्स और सेप्रोफाइट। तो फिर मैंने यहाँ पे डीकम्पोजर्स इसलिए लिया है क्योंकि हम यहाँ पे डीकम्पोजर्स की बात करेंगे, है ना, इसी वजह से मैंने यहाँ पे डीकम्पोजर्स लिया है बाज की जगह पे, है ना। आगे देखते हैं, डीकम्पोजर्स इन जीवों के मृत शरीरों को सड़ा गला कर इनके शरीर के जटिल कार्बनिक तथा अकार्बनिक पदार्थों को सरल तत्वों में बदल देते हैं, जो पुनः वातावरण में पहुंच जाते हैं, है ना। आप लोगों ने सुना भी होगा जो हमारा बॉडी है या कोई भी प्राणी है उसको जो बॉडी है वो पंच तत्वों से मिलकर के बना हुआ है, है ना। तो फिर ये जो डिकम्पोजर्स होते हैं ना, ये पंच तत्वों में मिलाने का ही काम करते हैं। जैसे कि आप लोग देखे होंगे कोई भी कोई भी जीव जब मरता है ना, उसको जो है हम छोड़ देते हैं कहीं बाहर पे, तो फिर वो सड़ गल के जो है पुनः जो है मिट्टी में मिल जाता है ना। तो फिर ये डिकम्पोजर्स की वजह से ही होता है। ये जो है उसके बॉडी के कार्बनिक और अकार्बनिक पदार्थों को जो है सरल तत्वों में बदल करके पुनः वातावरण में जो है पहुंचा देता है, है ना।
अपघटकों में मुख्यतः बैक्टीरिया, कवक इत्यादि सम्मिलित हैं। उदाहरण के लिए एस्परजिलस, पेनिसिलियम, क्लेडोस्पोरिया और राइजोपस इत्यादि। ये जो है अपघटक या मृतजीवी के एग्जाम्पल्स हैं, है ना। तो फिर ये जो है हमारे वातावरण को एक प्रकार से शुद्ध करने का भी काम करते हैं, जिस वजह से इनको कई बार अपमार्जक का भी जो है संज्ञा दी जाती है ना। कई बार इसको अपमार्जक भी कहा जाता है। अपमार्जक क्या होता है? जो हम आ, शो आ, क्या बोलते हैं, कपड़ा धोने के लिए जो हम यूज़ करते हैं ना, उसको जो है हम अपमार्जक कहते हैं। तो फिर उससे जो है क्या होता है, कपड़ा साफ़ होता है, और इनसे क्या होता है, हमारा प्रकृति साफ़ होता है। इस वजह से इनको जो है अपमार्जक भी जो है कहते हैं, है ना। तो फिर ये हो गया गाइस हमारा तालाब का Food Chain, है ना। आगे देखते हैं और आगे देखते हैं गाइस, तालाब एवं झीलों में निम्न प्रकार के खाद्य जाल या खाद्य श्रृंखलाएं जो है पाई जाती हैं ना। पहले देख लेते हैं खाद्य श्रृंखला। जब इनको हम एक साथ मिलाएंगे तब वो क्या बन जाएगा, खाद्य जाल बन जाएगा, है ना। देखिए यहाँ पे हाइड्रिला, क्रेफिश, सॉरी हाइड्रिला इसको कौन खाएगा, क्रेफिश, इसको फिर कौन खाएगा, मछलियाँ, इनको फिर कौन खाएगा, मांसाहारी जलीय प्राणी, है ना। तो फिर ये आप लोग देख लीजिए, आप लोग स्वयं इसको पढ़ सकते हैं। और I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल हुआ है और आप लोगों को समझ आया होगा, है ना। अगर आया है तो फिर प्लीज़ वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, दोस्तों में भी शेयर करेंगे ताकि उनका भी फ़ायदा हो। और तो फिर ये हो गया हमारा खाद्य श्रृंखला, है ना। जब इस खाद्य श्रृंखला को जो है हम एक साथ देखेंगे तो फिर वो ये जो है एक जालनुमा रचना बन जाएगा, तो फिर उसे ही जो है हम खाद्य जाल जो है कहेंगे, ठीक है। तो फिर चलिए गाइस, thank you.